असलाम लेकूम माई दियर स्टूरेंट्स ग्रेट 2 सब्जेक्ट इंग्लिश उनिट नमबर 2 लेसन नमबर 3 रिडिंग दा ब्लैक काइट आज हम अपने उनिट नमबर 2 लेसन नमबर 3 की रिडिंग करेंगे दा ब्लैक काइट पार्ट 1 Where did Tariq live? Tariq कहां रहता था? Tariq lived in a tall block of flats in Lahore. He had three kites. Tariq कहां रहता था? Lahore में एक tall block था, flats जिसमें बहुत सारे flats होते हैं. Block Nama एक building थी जिसमें वो रहता था. He had three kites. उसके पास तीन पतंगें थी. One kite was blue, एक kite जो थी वो निले रंग की थी. With a yellow tail. One kite was orange with a white tail. One kite was red with a green tail. उसके पास three different kites थी. जिनके three different tails थी. पहली कौन सी थी? Blue kite, जिसकी yellow tail थी. दूसरी orange with a white tail. और एक उसके पास कौन सी थी? Red with a green tail. Tariq liked the red kite best. उसे सबसे ज़्यादा कौन सी kite पसंद थी? Red kite. Look at this picture. इस picture में देखें. यह देखें. यह तारिक है. यह इसके फादर है. यह three kites है. और यह कितने three different colors kites हैं और इनकी different tails हैं. और इसे सबसे ज़्यादा पसंद कौन सा color था? Red. Red is like, Tariq liked the red kite best. Please, will you help me to fly my kite dad? He asked. उसने पूछा अपने वालिद से कि क्या आप पतांग उडाने में मेरी मदद करेंगे? Well, I will try. ठीक है, मैं कोशिश करूँगा. His father smiled. उसके जो वालिद थे, वो मुस्कुराए. उन्होंने मुस्कुरा के कहा, मैं कोशिश करूँगा. अच्छा, मैं कोशिश करूँगा. Smiled is the second form of work. His father smiled. उसके वालिद ने मुस्कुरा के कहा या मुस्कुराए. But I am not good at flying kites. लेकिन मैं पतांग उडाने में इतना अच्छा नहीं हूँ. या मुझे अच्छे से पतांग उडानी नहीं आती. Let's go up to the roof. आओ च्छत पर चले. रूफ, च्छत. रूफ का क्या मीनिंग है? च्छत. आओ च्छत पे चलें. इस पिक्चर को देखें. इसमें आई ये देखें. तारिक, ब्लू काइट हैं इनके हैंड में. और ये क्या है? इसके फादर है. और ये लोग रूफ पे हैं. और ये दूसरी रूफ पे भी एक बच्छा है. ये देखें. डिफरेंट वाइस है. जो के काइट सुड़ा रहे हैं. और ये देखें. एक और है. एक और आपको पिक्चर में एक और ये एन ओल मैन नजर आ रह पतंगे ले आए. तुक is the second form of verb. लाए. वो पतंगे च्छत पर ले आए. ओ लुक वो देखो. सेट हिस फादर. उसके वालिद ने कहा. दिर इस मिस्टर रियास. वहां मिस्टर रियास है. ये कौन है? मिस्टर रियास. ये कौन है? मिस्टर रियास. ये इस रिडिंग. वो प ज्यादा शौर मत मचाना. नौाइज. शौर. टू मच. बहुत ज्यादा. ज्यादा शौर ना मचाना. वो नाराज हो जाएंगे. कौन? मिस्टर रियास. मिस्टर रियास वास सिटिंग ऑना मैट. वो एक मैट पर बैठी हुए थे. ही इस नॉट. ही डिड नॉट लुक एट तारिक एंड हिस फादर. उन्होंने नहीं देखा किसको तारिक को और उनके फादर को. मिस्टर रियास ने नहीं देखा. वो अपनी डिडिंग में ही बिजी है. उन्होंने नहीं देखा कि तारिक और उसके फादर क्या कर रहे हैं. अब इसका नेक्स पेराग्राफ देखते पतंग जो थी वो उपर गई और फिर फैल डाउन नीचे गर गई उन्होंने दुबारा कोशिश की कोशिश की अगें दुबारा